हेलो बच्चों, welcome back. आज का हमारा टॉपिक है मैग्नस इफेक्ट। आप सोचोगे कि सर ये बॉल क्यों है आपके हाथ में, तो इसके द्वारा हम आपको एक टॉपिक समझाएंगे जो कि है मैग्नस इफेक्ट। आप लोगों ने सबने देखा होगा, क्रिकेट बहुत लोग देखते होंगे तो देखा होगा पेसर्स या स्पिनर्स बॉल को स्पिन करवाते हैं, तो वो बॉल कैसे स्पिन होती है, कैसे रोटेशंस खाती हुई, कैसे वो टर्न होती है, जिसको टर्निंग बोलते हो कि वो बॉलर बहुत अच्छा टर्न करवाता है, लेग स्पिनर्स ज़्यादा अच्छे टर्न करवाते हैं, ऑफ स्पिनर्स कम अच्छे टर्न करवाते हैं। ये सारा खेल किसका है? ये सारे का सारा खेल बर्नौलीज थ्योरम का है। बर्नौलीज थ्योरम की ये एप्लीकेशन है। तो बर्नौलीज थ्योरम की एक बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन जिसको आप बोलते हो मैग्नस इफेक्ट, उसको आज हम समझेंगे कैसे काम करता है मैग्नस इफेक्ट और कैसे इसको, इसका फ़ायदा होता है। जैसे कि हम क्रिकेट में या किसी भी गेम में हम इसको यूज़ करेंगे। जैसे मैं क्या करता हूँ, मैंने अगर ये बॉल को मैं सीधा फेंकूँ, अगर इस बॉल को मैं सीधा फेंकूँ ऐसे, तो ये बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में जाएगी। बट अगर मैं इसको रेवोल्यूशंस देकर फेंकूँ, अगर मैं इसको स्पिन करूँ और इसको आगे जाने दूँ, या आप सोचो कि आपने एक डैम से बॉल को नीचे गिरा दिया, तो बॉल नीचे बिल्कुल सीधी नहीं जाएगी, वो रेवोल्यूशंस लेगी और थोड़ी सी ऐसे कर्व मोशन में चलती है, अच्छा कर्व्ड मोशन में चलती है। देखा होगा आपने फुटबॉल में बहुत बार देखा होगा, या कि आप एक, एक जगह पर कोई फुटबॉलर खड़ा है, यहाँ पर गोल पोस्ट है, उसने किक मारी यहाँ से, तो बॉल बिल्कुल सीधी नहीं गई, बॉल, बॉल कैसे गई, बॉल ऐसे गई, ऐसे कर्व्ड मोशन करके गई है ना। देखा होगा रोनाल्डो की, उसकी रिवाल्डो की, बड़े सारे किक्स देखे होंगे, कभी बॉल ऐसे सीधी नहीं आती, ऐसे कर्व्ड मोशन क्यों करती है? यही मैग्नस इफेक्ट है। क्रिकेट में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया जाता है इसको कि वो स्पिन कैसे करते हैं। तो चलिए समझते हैं कि ये मैग्नस इफेक्ट वर्क कैसे करता है, क्या इसका प्रिंसिपल है। देखो इसका प्रिंसिपल है तो बर्नौलीज थ्योरम, ये बर्नौलीज थ्योरम के ऊपर बेस्ड है। कैसे होता कैसे है वो समझो। देखो समझो, अगर मैं एक बॉल लेता हूँ, मैं एक बॉल लेता हूँ, ये बॉल रही मेरे पास, मैंने इसको सिर्फ यहाँ पर रोटेट किया है, अपनी ही जगह पर इसको ऐसे रेवोल्यू, इसको रेवोल्यूशंस दे दी, ये आगे पीछे नहीं चल रही, अपनी ही जगह पर रेवोल्यूशंस कर रही है ये। तो इसके आसपास की जो हवा, देखो यहाँ पर एयर है, तो इसके आसपास की जो हवा की वेलोसिटी है वो बिल्कुल कांस्टेंट है। इसके आसपास हवा, हवा की वेलोसिटी बिल्कुल ही कांस्टेंट रहेगी, बिल्कुल सेम है। देख रहे हो वेलोसिटी बिल्कुल ये अपनी जगह पर रेवोल्यूशन कर रही है, इसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये रेवोल्यूशंस करती रहेगी। दूसरा केस देखो, अगर मैं इस बॉल को, इस बॉल को ऐसे थ्रो करता हूँ, सीधा थ्रो कर रहा हूँ ऐसे सीधा, और ये रेवोल्यूट नहीं करनी चाहिए, इसकी ऐसे रेवोल्यूशंस नहीं होनी चाहिए। ये बॉल, ये बॉल यहाँ से बिल्कुल स्ट्रेट जा रही ऐसे, जैसे आप, अ, बाउंड्री पे खड़े हो, आपने बॉल फेंक दी तो बॉल रेवोल्यूशन से थोड़ी आती है, बॉल तो सीधी आएगी ना ऐसे थ्रो में।
समझ रहे हो? तो बिल्कुल सीधी जा रही। जब सीधी जाएगी तो भी इसके आसपास की जो एयर है, देखो ये इधर जा रही हवा, इसको इधर फोर्स करेगी तो यहाँ से हवा टकराएगी और ऐसे इधर से निकल जाएगी। बट इसके आसपास जो इधर वेलोसिटी है, इधर वेलोसिटी, ये दोनों कांस्टेंट है, मतलब दोनों साइड में हवा की वेलोसिटी कांस्टेंट होगी, क्योंकि ये रेवोल्यूशंस नहीं कर रही, नॉर्मल स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल कर रही है, इसकी रेवोल्यूशंस नहीं है, तो ये हवा की वेलोसिटी को बराबर बराबर डिवाइड कर रही। जो हवा ही उधर इतनी गई, बाकी आधी इतनी, बीच में टकराई, बीच में ऐसे टकराई और ऐसे डिवाइड होगी इक्वल इक्वल वेलोसिटी से, बिल्कुल। अब देखो तीसरा केस जहां पर मैग्नस इफेक्ट काम करता है। अब मैं क्या करता हूं, जैसे कि बॉलर करते हैं, वो क्या करते हैं, इस बॉल को पकड़कर इसको ऐसे फेंकते हुए आगे इसको रेवोल्यूशंस दे देते हैं, इसको बहुत सारी रेवोल्यूशंस दे देते हैं ऐसे, है ना। आपने देखा ऐसे रेवोल्यूशन देंगे तो बॉल ऐसे स्पिन होगी, ऐसे देंगे तो बॉल ऐसे रेवोल्यूशन करती जाएगी तो ऐसे स्पिन हो जाएगी। लेग स्पिनर क्या करते हैं, ज़्यादा लेग स्पिनर ज़्यादा रेवोल्यूशंस देते हैं बॉल को अपनी फिंगर से, समझे। तो ये बॉल मान लो अभी ये रेवोल्यूशंस भी कर रही है और आगे भी जा रही है, ये बॉल ऐसे भी जा रही। जब ये ऐसे रेवोल्यूशंस करती हुई आगे जाएगी तो थोड़ी सी सीधी टेढ़ी होगी। जब यहाँ से आगे से हवा आ रही, एयर आ रही है, तो एयर की वेलोसिटी अब डिवाइड हो जाए, क्योंकि रेवोल्यूशंस कर रही है ये, तो हवा को काटेगी, है ना। क्या होगा, इधर से हवा इधर से गई, इधर से गई, नीचे वाली जो हवा की वेलोसिटी हुई, इस अगर ये ऐसे जा रही है, ऐसे इधर ऐसे, तो यहाँ वाली हवा की वेलोसिटी ज़्यादा हो गई, इधर हवा की वेलोसिटी कम हो गई, समझे। इधर हवा की वेलोसिटी ज़्यादा हो गई, नीचे ऐसे रेवोल्यूट करती जा रही है, इधर हवा की वेलोसिटी ज़्यादा हो गई और इधर हवा की वेलोसिटी कम हो गई, समझे। तो अगर वेलोसिटी, समझो, अगर वेलोसिटी बढ़ती है तो प्रेशर कम होता है, सबको पता है। अगर वेलोसिटी बढ़ाऊं तो प्रेशर कम होता है। अरे घर में क्या करते थे, नॉर्मल नॉर्मल आपने पाइप देखा है ना पानी का, पानी पाइप में पानी आ रहा है, उसको प्रेस कर दो आगे से, उसको आगे से प्रेस कर दो तो पानी ज़्यादा दूर जाता है, पानी ज़्यादा दूर नहीं जाता। तो क्या बढ़ा, क्या बढ़ा उसका, क्या इंक्रीज हुआ कि पानी? आप बोलोगे सर प्रेशर इंक्रीज हुआ, आप बोलोगे सर प्रेशर इंक्रीज हुआ है, गलत बोल रहे हो, प्रेशर नहीं इंक्रीज हुआ, उसका वेलोसिटी इंक्रीज हुई है, उसकी वेलोसिटी इंक्रीज हुई है, प्रेशर तो कम हुआ है। हम बोलते हैं सर प्रेशर से पानी, ऐसा नहीं है, वेलोसिटी बढ़ाने पर प्रेशर कम होता है। तो अब क्या हुआ, यहां पर वेलोसिटी ज्यादा हुई है तो यहां पर प्रेशर होगा जो कम हो गया होगा, यहां पर वेलोसिटी कम हुई है तो इस जगह पर बॉल के ऊपर वाली साइड में प्रेशर बढ़ गया होगा, बॉल के ऊपर वाली साइड में प्रेशर बढ़ गया होगा। समझ रहे हो मेरी बात? वेलोसिटी कम ज्यादा होने से एयर की प्रेशर पे फर्क पड़ा, वेलोसिटी बढ़ी तो प्रेशर कम होगा, वेलोसिटी कम हुई तो प्रेशर बढ़ेगा। प्रेशर यानी कि बॉल के ऊपर वाली साइड में प्रेशर हो गया ज्यादा, ज्यादा प्रेशर हुआ तो एक फोर्स लग रहा होगा इसके ऊपर यहां से, एक फोर्स लगेगा ऊपर से जो इसको नीचे को दबाएगा। अब बॉल जानी चाहिए थी बिल्कुल सीधी, बट क्योंकि ऊपर प्रेशर ज़्यादा है तो ये कर्व्ड मोशन करेगी ऐसे, समझे? अगर ये ऐसे चलती तो ये ऐसे कर्व्ड मोशन, क्योंकि यहाँ से फोर्स लगा है तो इसको स्ट्रेट लाइन में जाने की बजाय इसको फोर्स नीचे को दबाएगा और ये कर्व्ड मोशन करेगी, जो कि स्पिन करती है बॉल। आप ऐसे घुमाते हो ना ऐसे करके, तो जैसे मैं अभी बॉल को ऐसे फेंकूं ऊपर को, तो देखो सीधी नहीं गई ना ये। अगर मैं इस बॉल को सीधा फेंकता हूँ, अगर मैं इसको ऐसे फेंकूं तो बिल्कुल सीधी गई है ना, बिना रेवोल्यूशंस के बिल्कुल सीधी गई ऐसे। अब मैं इसको रेवोल्यूशंस करके फेंकता हूँ, देखो ये देखो, अब ये सीधी थोड़ी गई, अब ये कैसे गई, नीचे को आई ना, ये देखो इस, इसकी पाथ थोड़ा सा कर्व्ड हुआ, इसको मैं रेवोल्यूशन कर रहा हूँ ऐसे, समझ रहे हो, ऐसे गया। अगर मैं इसको ऐसे फेंकूँ तो सीधा ही जाएगा बिल्कुल। क्लियर हुई बात? क्योंकि ये वेलोसिटी ने फर्क डाला तो एक प्रेशर लगा, प्रेशर की वजह से एक फोर्स लगा, जो ये जाना चाहता था बिल्कुल सीधा जैसे वो जा रहा था, बट एक फोर्स लग रहा है हाई प्रेशर की वजह से जो उसको नीचे को दबाएगा, तो ये ऐसे कर्व्ड मोशन में करेगी। फुटबॉलर ने किक मारी तो वो रेवोल्यूशंस करती हुई जानी सीधी थी, बट इधर को गई और यहाँ पर गोल पोस्ट में चली गई। देखा होगा ना बहुत सारा स्पिनर्स ऐसे ही स्पिन करते हैं, ऐसे ही स्पिन होती है, समझे मेरी बात? आप पेसर्स की बात करोगे, सीम, सीम की अलग ऑप्शन है, सीम को इसके साथ मत कंपेयर करना, सीमिंग अलग है, स्पिनिंग अलग है। स्पिनिंग की बात कर रहा हूं मैं, देखो स्पिनर्स करते हैं तो ये इस बात को बोलते हैं मैग्नस इफेक्ट। ये आया कहां से, ये आया कहां से, इसका प्रिंसिपल क्या है? इसका प्रिंसिपल है बर्नौलीज थ्योरम। हमने लास्ट टॉपिक में बर्नौलीज थ्योरम किया था। बर्नौलीज थ्योरम का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है ये। बर्नौलीज थ्योरम को कहाँ यूज कर सकते हो, तो ये समझ में आया मैग्नस इफेक्ट। हालांकि जो बॉलर्स बॉल कर रहे हैं, जो फुटबॉलर खेल रहे हैं, उनको नहीं पता इसमें फिजिक्स इन्वॉल्व है, वो तो अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं, उनको नहीं पता, वो तो सिर्फ फिंगर से घुमाने, उनको नहीं पता कि एग्जैक्ट फंडा क्या है। कईयों को पता भी होगा, बट फिर भी आप लोगों को पता होना चाहिए कि फिजिक्स आपके कैसे काम में आ रही है, कैसे समझ में आ रहा है, कैसे स्पिन, मतलब देखो टेक्निकल चीज़ है, तो कैसे आप मैग्नस इफेक्ट को यूज़ कर सकते हो, कैसे आप बर्नौलीज थ्योरम को यूज़ कर सकते हो, ये बात होपफुली आपको समझ में आई होगी। वेलोसिटी बढ़ेगी तो प्रेशर कम होगा, इस बात को याद रखेंगे, प्रेशर बढ़ेगा तो वेलोसिटी कम होगी, यही फंडा है बस, यही फंडा लगेगा हर एक चीज़ में। आगे हम और एप्लीकेशन समझेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। तब तक पढ़ते रहिए, इसको डिटेल में समझे। आपको टॉपिक कैसा लगा, अच्छा लगा तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। तब तक पढ़ते रहिए, एंजॉय करिए। ऑल the very best बच्चों, बाय बाय।